सो जय हिंद एवरीवन, जिसका इंतजार था आपको वही आ गया। फॉर्मूला शीट पहली शीट आई है जिसमें हम मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट के इंपॉर्टेंट फॉर्मूले और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज को पढ़ने वाले हैं। ट्रस्ट मी, अगर ये जो प्रॉपर्टीज हम बताने वाले हैं, ये जो फॉर्मूले अगर आपको जो बताने वाले हैं, अगर आपने इनको नोट कर लिया या प्रॉपर तरीके से रिवाइज कर लिया, डेफिनेटली इसमें से क्वेश्चंस आपके जरूर फंसेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होनी चाहिए, होने वाली है आपकी। तो इस वीडियो में हम जो कवर करने वाले हैं वो बेसिकली क्या है कि मैट्रिक्स के एडिशन, सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्शन से लेकर के उनके मल्टीप्लिकेशन, साथ ही साथ एडजॉइंट, इनवर्स, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, डिटर्मिनेंट्स के भी बारे में बात करेंगे और उनकी सारी बेहतरीन प्रॉपर्टीज के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि अगर हमारे पास ए और बी दो मैट्रिसेस हैं, दो मैट्रिक्स जिनका ऑर्डर क्या है, सेम एम क्रॉस एन, तभी उन मैट्रिक्स को हम क्या कर सकते हैं, जोड़ेंगे, जिनका ऑर्डर सेम होगा। ए में बी को जोड़ो या बी में ए को जोड़ो, कोई फर्क नहीं पड़ता, मैट्रिक्स का एडिशन कॉम्यूटेटिव होता है, यानी कि कोई दिक्कत नहीं, कोई भी किसी में जुड़ सकता है। ए बी को जोड़ करके फिर सी को जोड़ो या बी और सी को ऐड करके फिर ए में जोड़ो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैट्रिक्स का एडिशन एसोसिएटिव भी होता है, तीन टर्म्स में कितनी भी दो को जोड़ करके फिर तीसरे में ऐड कर दो। साथ ही साथ अगर हम बात करें एडिटिव आइडेंटिटी, यानी एडिटिव आइडेंटिटी वो चीज होती है, एक ऐसी आइडेंटिटी होती है जिसको किसी में जोड़ने से कोई फर्क ना पड़े, वही नंबर आ जाए। जैसे ए में अगर हम नल मैट्रिक्स यानी जीरो मैट्रिक्स ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, वापस से ए आ गया। यहाँ जीरो क्या है, एक खुद जीरो मतलब जीरो नहीं है, zero is a null matrix, और नल मैट्रिक्स के खुद का ऑर्डर भी होता है, और दो मैट्रिक्स तभी जुड़ती हैं जब दोनों के ऑर्डर सेम होते हैं। तो यहाँ पे नल मैट्रिक्स का भी ऑर्डर एम क्रॉस एन ही होना चाहिए। एडिटिव इनवर्स क्या होता है बेटा? एडिटिव इनवर्स यानी ऐसी चीज हम क्या जोड़ें कि रिजल्टेंट हमारी आइडेंटिटी आ जाए एडिटिव, यानी ए में ऐड कर देते हैं माइनस टाइम्स ऑफ ए, तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा नल मैट्रिक्स। और दूसरी प्रॉपर्टी, दो मैट्रिक्स को जोड़ करके अगर उसमें आपने कुछ स्केलर मल्टीप्लाई किया या फिर दोनों में स्केलर मल्टीप्लाई करके फिर ऐड किया, कोई फर्क नहीं पड़ता, result will be the same. दो स्केलर को ऐड करके मल्टीप्लाई करो मैट्रिक्स में, या फिर दो मैट्रिक्स, अ, स्केलर पहले से मल्टीप्लाई करके मैट्रिक्स में फिर ऐड करो, result will again be the same. Next, ये सारी प्रॉपर्टीज आपको अच्छे से पता ही है कि दो स्केलर नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो क्या होगा, minus times of K multiply करो ए में, या के टाइम्स ऑफ माइनस ए, दोनों बातें फिर से क्या है यहाँ पे बराबर है। ट्रेस क्या होता है बच्चों? ट्रेस के बारे में आपको पता होगा कि जो ट्रेस होता है ये होता है सम ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स। किसके? सम ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स, यानी विकर्ण के अवयवों के, विकर्ण के अवयवों का योग, जितने भी एलिमेंट डायगोनल में लिखे होंगे उन सबका सम। अब डायगोनल किसमें होता है, ये किसमें पॉसिबल है? केवल और केवल स्क्वायर मैट्रिक्स में।
है ना। डायगोनल और किसी मैट्रिक्स में बनता ही नहीं है, केवल और केवल किस में बनता है, एक स्क्वायर मैट्रिक्स में बनता है। तो यानी कि trace of A plus trace, दो मैट्रिक्स का ट्रेस निकाल करके ऐड और सब्ट्रैक्ट करो, या दोनों मैट्रिक्स को ऐड करने के बाद उनका ट्रेस निकालो, सम ऑफ डायगोनल निकालो, बात बराबर है। और के का कोई फर्क नहीं पड़ता ट्रेस निकालने में, के टाइम्स वापस क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। ट्रेस क्या होता है बच्चों, सम ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स। अब अगर नेक्स्ट बात करें प्रॉपर्टीज ऑफ मल्टीप्लिकेशन के बारे में बात करें कि मल्टीप्लिकेशन आइडेंटिटी, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बात करेंगे। मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू मैट्रिसेस, मान लीजिए दो मैट्रिक्स हमने ली, पहली बात तो एक चीज क्लियर होनी चाहिए कि ए मैट्रिक्स अगर पी क्यू ऑर्डर का है और बी मैट्रिक्स अगर आपका एम क्रॉस एन एलिमेंट का है, तो ये तभी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, ए बी तभी एग्जिस्ट करेगा जब क्यू बराबर एम होगा, पहले का कॉलम दूसरे के रो के बराबर होगा, तभी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल होता है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि यहाँ पे जो ए बी का ऑर्डर आएगा वो पी क्रॉस एन आएगा, यानी पहले की रो और आखिरी का कॉलम आएगा। A B is not equal to B A, multiplication of matrix is not commutative. Add करने में आप आगे पीछे दोनों नंबर्स को कैसे भी ऐड करिए, लेकिन मल्टीप्लिकेशन इज नॉट कम्यूटेटिव। दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने के बाद तीसरे मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करो, कोई भी देखो सीक्वेंस नहीं बदलना है, सीक्वेंस को छेड़खानी नहीं की है। यहाँ एबीसी लिखा है, यहाँ पे भी एबीसी लिखा है, बस ब्रैकेट्स को हमने डिफर किया है कि एबी को मल्टीप्लाई करके फिर सी में मल्टीप्लाई किया और बीसी को मल्टीप्लाई करके फिर ए में मल्टीप्लाई किया। तो सीक्वेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सीक्वेंस के साथ छेड़खानी नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट जो हम बात कर रहे हैं वो क्या है कि अगर एक मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी का मतलब क्या होता है, किसी नंबर में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करे कि आइडेंटिटी आ जाए, यानी बी को ए इनवर्स होना पड़ेगा। बी अगर ए इनवर्स होगा तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आपका क्या आएगा, B is equals to A inverse. कहने का मतलब है दो, एक कोई नंबर है उसमें ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें कि वापस वन आ जाए, तो हम क्या मल्टीप्लाई करेंगे, ए इनवर्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आ जाएगा। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स खुद ही होती है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स को किसी में भी मल्टीप्लाई करो वो खुद मैट्रिक्स आएगी, तो ये बात भी क्लियर है। नेक्स्ट बात, आ, ये तो ठीक है, यहाँ पे जरा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे क्या लिखा है कि अगर मल्टीप्लिकेशन जो है वो एडिशन के ऊपर क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव, यानी ए पहले बी के पास जाएगा और ए फिर बाद में सी के पास। दो मैट्रिक्स को जोड़ करके फिर मल्टीप्लाई करो या मल्टीप्लाई करके जोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सारी की सारी प्रॉपर्टीज इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट में आ सकता है। अगर ए जीरो है बी जीरो है, ए या बी दोनों में से कोई भी एक जीरो है तो ए बी जीरो होगा, है ना, दोनों में से कोई भी एक नल मैट्रिक्स हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ए बी जीरो होगा। बट पॉइंट इज कि अगर ए बी जीरो है तो ये जरूरी नहीं है कि ए जीरो हो या फिर बी जीरो हो, ऐसा जरूरी नहीं है। एग्जाम्पल देखो, जैसे हमने ये, ये दो मैट्रिक्स ली हुई है, यहाँ क्या है, ये मैट्रिक्स आपको दिख रहा है A matrix zero two zero minus three one one zero zero, इन दोनों ना तो ए नल मैट्रिक्स है ना तो बी नल मैट्रिक्स है, लेकिन ए बी जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी का रिजल्ट जीरो है।
इसका मतलब ये है कि अगर दोनों में से कोई एक जीरो है तो ए बी का प्रोडक्ट जीरो आएगा, ये बात क्लियर है। लेकिन अगर प्रोडक्ट जीरो है इसका जरूरी मतलब नहीं है कि दोनों में से कोई एक नल मैट्रिक्स हो, ऐसा जरूरी नहीं है। A B is equals to A C दिया है तो हम इसे ये लिख सकते हैं, बिल्कुल नहीं लिख सकते कि B is equals to C है। ऐसा नहीं कर देना कि हाँ ए ए कैंसिल कर दिया और B is equals to C. कभी भी मैट्रिक्स इस तरह कैंसिल नहीं होती बेटा, हटता तब जब हम दोनों तरफ ए इनवर्स लगा देते हैं, तो A inverse into A identity बन जाता, तब बी बराबर सी आता। लेकिन पॉइंट ये है कि हमें नहीं पता कि ए का इनवर्स मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा। जरूरी नहीं है हर मैट्रिक्स का हमें इनवर्स मिले। कौन से मैट्रिक्स का इनवर्स नहीं मिलता, इस बात का कमेंट सेक्शन में हमें जवाब दो कि कौन सी ऐसी मैट्रिक्स है जिसका इनवर्स निकालना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, अगर b इक्वल टू सी है तो आप उसको दोनों तरफ से मल्टीप्लाई करो, दोनों की तरफ लेफ्ट हैंड से मल्टीप्लाई करिए या तो दोनों में राइट हैंड साइड से मल्टीप्लाई करिए। अगर आपने लिख दिया A B is equals to C A तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। दोनों मैट्रिसेस को, यानी जो कॉमन मैट्रिक्स आप दोनों में मल्टीप्लाई कर रहे हैं वो या तो लेफ्ट हैंड साइड से लिखी जाएगी या तो दोनों राइट हैंड साइड से, दोनों चीजें सही है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट बात कुछ और थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात देख लीजिए। ए क्यूब निकालना होगा तो ये बात सबको पता है, ए स्क्वायर इंटू ए कर देंगे, कितनी भी बड़ी पावर होगी तो आप ए को ए को मल्टीप्लाई करते हुए चले जाएंगे। आइडेंटिटी मैट्रिक्स का कितना भी पावर करो आइडेंटिटी मैट्रिक्स रहेगी। दो मैट्रिक्स सेम है, पावर अलग अलग है, तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाएगी। वैसी मैट्रिक्स में भी सेम क्या होता है, पावर ऐड हो जाएगी। किसी भी मैट्रिक्स का पावर जीरो करोगे तो वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन जाएगी। वन होता है ना किसी भी नंबर का पावर जीरो तो वन होता है, लेकिन मैट्रिक्स में क्या होगा, किसी भी मैट्रिक्स का पावर जीरो करेंगे तो हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिलेगी। अगर ब्रैकेट लगा के पावर्स ऐसी लगी, इसका मतलब पावर्स मल्टीप्लाई हो रही हैं। ए की power M bracket N, that means A की पावर एम एन होता है। ये क्या है, ये आपकी, इसका नाम है रोटेशनल मैट्रिक्स। बड़ी बात, अ, पेपर में पूछी जाती है। ये एक ऐसी मैट्रिक्स है, जैसे अगर मैं इसका नाम दे दूं ए अल्फा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका डिटर्मिनेंट वन आएगा। आप सॉल्व करके देख सकते हो, cos square alpha plus sine square alpha आ जाएगा, जो कि वन होगा। साथ ही साथ इसका ट्रांसपोज बराबर होता है इसके इनवर्स के, और वो बराबर होता है एडजॉइंट ए के। ये तीनों चीज इस मैट्रिक्स की क्या होती हैं, बराबर होती हैं। साथ ही साथ अगर ए अल्फा का पावर मैं एन कर दूं, मतलब एन टाइम्स लिखना है, तो कुछ नहीं, इसका जो रिजल्ट आएगा cos n alpha minus sine n alpha हो जाएगा, साइन एन अल्फा हो जाएगा और कॉस एन अल्फा हो जाएगा। तो ये हो जाएगा जब हम किसी मैट्रिक्स के कोई भी पावर यहाँ पे करेंगे तो वो पावर जो होगी वो कुल मिला के रिजल्ट याद रखना है आपको ये वाला। साथ ही साथ अगर हमने A alpha into A beta कर दिया है, A alpha into A beta, अगर A alpha into A beta किया तो ए अल्फा ये है, ए बीटा करोगे तो यहाँ पे बार बार क्या आ जाएगा, बीटा बीटा आ जाएगा। दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करोगे तो रिजल्ट आ जाएगा कॉस अल्फा प्लस बीटा। मतलब कहने का मतलब है इसका जो रिजल्ट बनेगा वो ए अल्फा प्लस बीटा बन जाएगा।
बात क्लियर? ए अल्फा आपको दिख ही रहा है, ए बीटा क्या होगा, जब यहाँ पे बीटा लगाओगे, दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करोगे तो जो रिजल्ट आएगा वो cos alpha plus beta minus sine alpha plus beta, sine alpha plus beta, cos alpha plus beta बन जाएगा। तो एटलीस्ट इतनी प्रॉपर्टीज इसकी रोटेशनल मैट्रिक्स की तो याद रखिए, क्योंकि ये जरूरी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट बात, टॉपिक देखते हैं जहां पे हम ट्रांसपोज के बारे में बात करने वाले हैं। ट्रांसपोज क्या होता है, रोज और कॉलम्स को इंटरचेंज कर देते हैं तो क्या बन जाती है हमारी वही मैट्रिक्स, ट्रांसपोज हो जाती है उस मैट्रिक्स का। हर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकाला जा सकता है जब हम रोज को बदल देते हैं कॉलम में और कॉलम को बदल देते हैं रोज में। ट्रांसपोज, ट्रांसपोज का ट्रांसपोज करोगे तो ए आएगा। ट्रांसपोज अगर प्लस और माइनस में है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या है, एक सेकेंड बच्चों, यहाँ पे टी ऐसे नहीं लिखा हुआ है, just a second, just a second, ये क्या हो जाएगा, ये चीज आपकी इसमें पावर चली जाएगी, ए ट्रांसपोज और बी ट्रांसपोज हो जाएगा। तो बात क्लियर है। कांस्टेंट अगर किसी मैट्रिक्स में मल्टीप्लाइड है तो के को चुपचाप बाहर ले लीजिए, ए का ट्रांसपोज। कांस्टेंट में ट्रांसपोज का कोई फर्क नहीं पड़ता, ट्रांसपोज करने में कांस्टेंट अनअफेक्टेड रहता है। लेकिन मल्टीप्लीकेशन में ट्रांसपोज देखो उल्टा खुलता है, ए बी का transpose B transpose A transpose के बराबर होता है। या फिर कितनी एन मैट्रिक्स को भी अगर हम मल्टीप्लाई करके ट्रांसपोज करें तो भी ट्रांसपोज उल्टा खुले, खुलेगा। ए एन का ट्रांसपोज, फिर इससे पीछे वाला जो ए एन माइनस वन है, फिर करते करते सबका transpose A two into A one का ट्रांसपोज, ऐसे करना पड़ेगा। Is it clear? Next बार, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या दिया है, सिमेट्रिकल और skew symmetric matrix. Symmetric matrix क्या होती है बच्चों, जिसका ट्रांसपोज वापस वो खुद आ जाए उसको बोलते हैं symmetric matrix. Skew symmetric matrix क्या होती है, जिसका ट्रांसपोज उसके माइनस टाइम्स आए। एग्जाम्पल देखो, सिमेट्रिक मैट्रिक्स मैं लिख रही हूँ। सिमेट्रिक मैट्रिक्स अगर हम देखें तो हमने लिख दिया, let's suppose two three four three four five six six seven. Symmetrical matrix को देखने का सबसे अच्छा तरीका ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है कि ये वाले जो टर्म्स है वो डिक्टो यहाँ पे लिखे होंगे। अगर आप इसका ट्रांसपोज भी करोगे तो यही आएगा, है ना, मिरर इमेज, यानी कि इस डायगोनल के ऊपर जिस तरह से एलिमेंट्स लिखे हो उसी तरीके से डायगोनल के नीचे भी एलिमेंट्स लिखेंगे। स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होती है? स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है बच्चों जिसके डायगोनल जीरो होने जरूरी है। Diagonal of skew symmetric matrix is always zero. अगर यहाँ थ्री लिखा होगा तो यहाँ माइनस थ्री लिखा होगा, यहाँ माइनस फोर होगा तो यहाँ फोर होगा। लेट्स सपोज यहाँ सिक्स है तो यहाँ माइनस सिक्स, मतलब ऑपोजिट साइंस के साथ लिखे हुए होंगे। तभी जब आप इसका ए ट्रांसपोज निकालोगे तो माइनस टाइम्स ऑफ ए आएगा। तो दो डेफिनेशन बड़ी छोटी छोटी सी कि सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होती है और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होती है। साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए किसी मैट्रिक्स में उसके ट्रांसपोज को अगर आप जोड़ोगे तो ये हर एक मैट्रिक्स के लिए, सिमेट्रिक मैट्रिक्स हमेशा कैसी होगी, स्क्वायर।
ये दोनों मैट्रिक्स किसमें होती है? केवल स्क्वायर मैट्रिक्स होती है, सिमेट्रिक या स्क्यू सिमेट्रिक। जो मैट्रिक्स स्क्वायर नहीं है उसमें सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक का कॉन्सेप्ट ही नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या है कि अगर ए में उसके ट्रांसपोज को जोड़ेंगे तो हमेशा सिमेट्रिक मैट्रिक्स बनेगी, और ए में अगर उसके ट्रांसपोज को माइनस करोगे तो वो हमेशा एक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ किसी भी मैट्रिक्स को, किसी भी मैट्रिक्स को हम इस तरीके से लिख सकते हैं। यहाँ क्या है, टी अगेन यहाँ पे पावर में है। एक सेकेंड बच्चों, यहाँ पे जो टी है ये क्या है, ट्रांसपोज है, यानी कि हर, ये तो सिमेट्रिक हो गया। अभी तो हमने पढ़ा कि A plus A transpose symmetric होता है और A minus A transpose skew symmetric होता है, यानी हर एक मैट्रिक्स को उसके सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक के सम के पार्ट में लिखा जा सकता है। मतलब हर मैट्रिक्स, हर एक स्क्वायर मैट्रिक्स का एक सिमेट्रिकल पार्ट होता है, एक स्क्यू सिमेट्रिक पार्ट होता है। सिमेट्रिक पार्ट उसका ये है और स्क्यू सिमेट्रिक पार्ट उसका ये है। एवरी स्क्वायर मैट्रिक्स के साथ ये सीन होता है। अगर कभी बोलते सिमेट्रिक पार्ट निकालो इसका, कोई मैट्रिक्स दे दिया और बोला उसका सिमेट्रिक पार्ट निकालो, तो आप A plus A transpose by two कर दोगे। अगर उसने बोला उसका स्क्यू सिमेट्रिक पार्ट निकालो तो A minus A transpose by two कर दोगे, तो सिमेट्रिक पार्ट और स्क्यू सिमेट्रिक पार्ट आपको मिल जाएगा। हम आपको बता दें कि सात तारीख को होने वाला है all India mock test NDA के प्लेटफॉर्म पे। तो जितने भी बच्चे दूर दराज इंडिया के किसी भी कोने में बैठे हैं और जिनका सपना है वाकई में डिफेंस, उनके लिए ये सपना पूरा करने के पहले एक अच्छा परफॉर्मेंस अपने आप को चेक करने की कोशिश करना कि हाँ हमारी प्रिपरेशन किस लेवल की है, क्या हम वाकई में जो चीज़ पढ़ रहे हैं वो पेपर में आ रहा है, क्या हम पेपर को प्रॉपर तरीके से हैंडल कर पा रहे हैं, क्या जितना कॉन्फिडेंस है हमारा अभी पढ़ाई को लेकर के या अंडर कॉन्फिडेंट भी हो, तो पेपर में बैठ करके अपने आप को एक रियलिटी चेक दीजिए कि वाकई में अभी आपकी प्रिपरेशन कितनी मजबूत है। इसके लिए हम आपको बता दें कि जैसे एनडीए का मॉक टेस्ट होने वाला है सात तारीख, अपकमिंग संडे को ये मॉक टेस्ट होने वाला है। सात तारीख को पेपर वन होगा आपका साढ़े ग्यारह से लेकर डेढ़ के बीच में, पेपर टू होगा दो बजे से लेकर के साढ़े चार के बीच में। और एक बात और बच्चों, रजिस्ट्रेशन का जो टाइमिंग है वो पांच बजे तक, पांच तारीख तक है। सात तारीख को पेपर है, पांच तारीख तक आप अपने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लीजिए MKC के ऐप में। और अगर आपको कोई तकलीफ होती है, कोई दिक्कत होती है, अगर नहीं आप ढूंढ पा रहे हैं, कोई समस्या है, तो हमारे हेल्पलाइन नंबर nine six nine six double three double zero double three पे कॉल कर लीजिए, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। इधर वो सीडीएस का बच्चा हो या आर्मी भर्ती का भी बच्चा हो, तो उसके लिए सभी बच्चों के लिए ये सारे पेपर होने वाले हैं। चलिए आगे बात करते हैं।
Property of skew symmetric and symmetric matrix, बड़ी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, लास्ट टाइम भी इसी से क्वेश्चन बना। अगर ए एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो माइनस ए के ए, मतलब उसमें कुछ मल्टीप्लाई करो या उसका ट्रांसपोज निकालो या उसका कुछ भी पावर करो या उसमें इनवर्स निकालो या बी ट्रांसपोज, कोई मैट्रिक्स दूसरी है उसका बी ट्रांसपोज और बी इस फॉर्मेट में लिखो तो वो हमेशा क्या होगा, सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगा। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन कुछ भी पूछा जा सकता है इसमें से। अगर एक मैट्रिक्स ए हमारी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो ए की पावर इवन, अगर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का पावर अगर आप इवन करोगे तो वो सिमेट्रिक बन जाएगी, लेकिन अगर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का पावर आप ऑड करोगे तो वो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स ही रहेगी। ये बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो अब पॉइंट यहाँ पे ये है बच्चों कि मान लेते हैं एक मैट्रिक्स है जो कि क्या है, स्क्यू सिमेट्रिक, यानी उसका ट्रांसपोज उसके माइनस टाइम्स के बराबर है। तो अगर हमने उस मैट्रिक्स का पावर इवन किया तो माइनस कंज्यूम कर लेगा तो वो क्या बन जाएगा, सिमेट्रिक बन जाएगा। लेकिन अगर उसका पावर ऑड हुआ तो माइनस एक बाहर आएगा, तो यानी A transpose minus times of A हो जाएगा। तो सिंपल सी बात याद रखिए, स्क्यू सिमेट्रिक्स का, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का पावर इवन तो सिमेट्रिक, पावर ऑड तो स्क्यू सिमेट्रिक। के ए यानी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में कुछ भी मल्टीप्लाई करो या इस फॉर्मेट में लिखो, वो हमेशा एक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स ही रहेगी। Is it clear? और एक और नया पॉइंट कि ट्रांसपोज करके पावर करो या पावर करने के बाद ट्रांसपोज करो, दोनों बातें क्या होती हैं, बराबर होती हैं। ये प्रॉपर्टी है, किसी भी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करके फिर उसका स्क्वायर करो, क्यूब करो, जो भी पावर करना है करो, या तो उसका पावर करने के बाद उसका ट्रांसपोज निकालो, दोनों बातें इक्वल है। नेक्स्ट बारे में देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या है अभी, यही प्रॉपर्टीज ऑफ स्क्यू सिमेट्रिक। यहाँ पे क्या है, अगर ए और बी सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ध्यान से सुनिएगा, ए और बी सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो उनका जोड़ना या घटाना सिमेट्रिक होता है। स्क्यू सिमेट्रिक, सिमेट्रिक मैट्रिक्स को जोड़ो या दो सिमेट्रिक मैट्रिक्स को माइनस करो, वो हमेशा सिमेट्रिक मैट्रिक्स ही रहेगी। अगर A B plus minus B A करें, सॉरी यहाँ पे केवल और केवल प्लस होगा, ठीक है। अगर A B plus B A करेंगे तो वो क्या बन जा-, बन जाएगा बच्चों, एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स बन जाएगी। लेकिन A B minus B A ये स्क्यू सिमेट्रिक, प्लस वाला सिमेट्रिक होता है, माइनस वाला स्क्यू सिमेट्रिक होता है। जैसे यहाँ पे ए बी अगर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो प्लस इन दोनों का आपस में इंडिविजुअल प्लस माइनस करने में तो स्क्यू सिमेट्रिक रहेगा, लेकिन माइनस वाला देखो ए बी अगर आपका स्क्यू सिमेट्रिक है चाहे आपका सिमेट्रिक है, माइनस करने पे वो हमेशा क्या रह जा रहा है, स्क्यू सिमेट्रिक, और प्लस करने पे वो हमेशा क्या हो जाता है, सिमेट्रिक हो जाता है। Is it clear? ये बात ध्यान रखिए, क्वेश्चन अभी हाल ही में पूछा जा चुका है, ये एनडीए के पेपर में लास्ट टाइम आया हुआ है। स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स अगर ऑड ऑर्डर की है, यानी एक मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर थ्री क्रॉस थ्री है, फाइव क्रॉस फाइव है, सेवन क्रॉस सेवन है, तो उसका डिटर्मिनेंट हमेशा जीरो आएगा। लेकिन अगर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का ऑर्डर इवन है, यानी two cross two, four cross four, six cross six इस टाइप की है, तो उसका डिटर्मिनेंट हमेशा एक परफेक्ट स्क्वायर आएगा।
स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के डायगोनल जीरो होते हैं। स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होती है? ए बरा A transpose equals to minus A. साथ ही साथ स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का ऑर्डर अगर ऑड है तो डिटर्मिनेंट जीरो, ऑर्डर अगर इवन है तो परफेक्ट स्क्वायर आंसर आएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अगर एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, ए अगर स्क्वायर मैट्रिक्स है और ए इंटू ए ट्रांसपोज बराबर आइडेंटिटी आ जाता है, या तो A transpose into A identity आ जाता है, तो आपको ये बात पता होनी चाहिए। और साथ ही साथ determinant of A plus minus one, ये पूछा जाता है ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या होता है, तो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनेंट होता है वो प्लस माइनस वन होता है। आप देखो हमने तो ये पढ़ रखा है कि A into A inverse identity होता है, यहाँ हम ऑर्थोगोनल में क्या पढ़ रहे हैं, ए इंटू ए ट्रांसपोज बराबर आइडेंटिटी है, यानी ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स से हमें एक और पॉइंट मिला कि वो मैट्रिक्स जिसका ट्रांसपोज बराबर उसके इनवर्स का होगा और साथ ही साथ उसका डिटर्मिनेंट प्लस माइनस वन हो, ऐसी मैट्रिक्स को हम ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स कहते हैं, लंब अवयव बोलते हैं। ठीक है, आ, ये क्या है, आइडेम्पोटेंट। आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स क्या होती है, इसमें एक ट्रिक बना लो, ध्यान रखो, आईडी यानी कि किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर करने पे वो खुद आ जाए, ए की आईडी क्या है, वो खुद है, यानी स्क्वायर करने पे वो खुद आया। I N involuntary, I N यानी स्क्वायर करने पे आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ जाए। निल पोटेंट मैट्रिक्स यानी किसी मैट्रिक्स का अगर हमने पावर मान लो सात किया, दस किया, कुछ भी किया और वो नल मैट्रिक्स आ जाए, तो ऐसी मतलब कुछ पावर बढ़ाने के बाद अगर वो मैट्रिक्स जीरो बन जाती है तो ऐसी मैट्रिक्स को हम बोलते हैं निल पोटेंट मैट्रिक्स। जीरो का मतलब है नल मैट्रिक्स यहाँ पे, ठीक है। पीरियोडिक मैट्रिक्स, कुछ पावर करने के बाद वो मैट्रिक्स खुद अपने आप को रिपीट करने लगे, तो हम बोलेंगे एन इज पीरियड। इसके बाद अगर आप पावर बढ़ाओगे तो ए अपने आप को वापस वही पावर्स क्या करने लगेगा, रिपीट करने लगेगा, तो इसको बोलते हैं हम पीरियोडिक मैट्रिक्स। डिटर्मिनेंट के बारे में बात करें तो डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हो बच्चों? डिटर्मिनेंट का शॉर्ट ट्रिक मैंने बता रखा है, एक सिंपल सा एग्जांपल देखते हैं। जैसे लिखा है three one two five zero seven one six one six two, ऐसे मैट्रिक्स दिए, डिटर्मिनेंट दिया है। अगर इसका डिटर्मिनेंट निकालना है तो क्या सिखाया है, दोनों ऊपर वालों को कॉपी पेस्ट कर दो, थ्री वन टू कर दो, फाइव जीरो सेवन कर दो, ऐसा लिख दिया। इन तीनों को मल्टीप्लाई करके यहां लिखो, इन तीनों को मल्टीप्लाई करके यहां लिखो, इन तीनों को मल्टीप्लाई करके यहां लिखो, फिर इसका कोई सम आएगा जिसको हम पी बोलेंगे, और इन तीनों को मल्टीप्लाई करके यहां लिखो, इन तीनों को मल्टीप्लाई करके यहां लिखो, इन तीनों को मल्टीप्लाई करके यहां लिखो, इसका भी एक सम आएगा जिसको हम क्या बोलेंगे, क्यू बोलेंगे। तो जो डिटर्मिनेंट होता है वो पी माइनस क्यू होता है। मतलब एक ये शॉर्ट तरीका भी आपको पता होना चाहिए डिटर्मिनेंट निकालने का। वैसे तो आप डिटर्मिनेंट ऑलरेडी निकालना जानते हैं कि कैसे निकलता है। बात यह, इधर वाली वैल्यू में से इधर वाली वैल्यू को माइनस करते हैं, ऊपर वाली दोनों रो को उठा के क्या किया, नीचे कॉपी पेस्ट कर दिया। नेक्स्ट चीज देखते हैं, नेक्स्ट चीज यहाँ पे क्या दी हुई है, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट।
चाहे ए का डिटर्मिनेंट निकालो चाहे उसके ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट निकालो, डिटर्मिनेंट सेम आएगा हमेशा। दूसरी बात, आइडेंटिटी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट हमेशा वन होता है। अगर डिटर्मिनेंट की कोई भी दो रो को अगर आप इंटरचेंज कर दें तो डिटर्मिनेंट का साइन चेंज हो जाता है, है ना। अगर आर वन को आर टू में भेज दिया और आर टू को आर वन में भेज दिया तो डिटर्मिनेंट का क्या होता है, साइन चेंज हो जाता है। अगर दो रो या दो कॉलम सेम हो तो डिटर्मिनेंट हमेशा कितना होता है हमारा, जीरो हो जाता है। अगर कोई भी एक रो या एक कॉलम जीरो होता है तो डिटर्मिनेंट तो हमारा जीरो ही आएगा। डिटर्मिनेंट कितना आएगा, जीरो ही आएगा। अगर किसी रो में अगर हमने के मल्टीप्लाई किया किसी मैट्रिक्स में, किसी डिटर्मिनेंट में अगर हमने के मल्टीप्लाई किया तो वो केवल और केवल एक रो या एक कॉलम में जाके मल्टीप्लाई होता है। बल्कि मैट्रिक्स में क्या होता है, अगर के मल्टीप्लाई किया तो हर एक एलिमेंट में जाके मल्टीप्लाई होता है। लेकिन डिटर्मिनेंट में क्या होता है, अगर हमने इस मैट्रिक्स में डिटर्मिनेंट में सॉरी ए के मल्टीप्लाई किया तो वो केवल और केवल एक रो में जाके मल्टीप्लाई। अब वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, आप कोई भी रो में मल्टीप्लाई कर सकते हो, कोई भी कॉलम में मल्टीप्लाई कर सकते हो। Is it clear? Next देखते हैं, के ए डिटर्मिनेंट से बाहर आराम से के आ जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं, उसकी कोई पावर और कोई भी परेशानी वाली बात नहीं होती। जैसे ये था मैट्रिक्स, इस मैट्रिक्स में से देखें तो हम छह कॉमन ले सकते थे यहाँ से, छह अगर कॉमन लिया तो ये डिटर्मिनेंट बना। अब देखो ये और ये सेम है तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो। क्यों? क्योंकि कोई भी दो रो या दो कॉलम सेम होने पे डिटर्मिनेंट हमेशा कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे डिटर्मिनेंट ऑफ क्या है, determinant of A B, A B को मल्टीप्लाई करने के बाद उसका डिटर्मिनेंट, ये ऑप्शन ये पूछा जा चुका है, ये आपके पेपर में पूछा जा चुका है स्टेटमेंट। तो statements are very very important, इन चीजों को ध्यान में रखें। तो ए बी का जो डिटर ए, ए बी और को मल्टीप्लाई करने के बाद डिटर्मिनेंट निकालो या डिटर्मिनेंट निकाल के मल्टीप्लाई करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों result will be same. Determinant of skew symmetric matrix अभी अभी बात की है हमने कि ऑड पावर के लिए जीरो होगा, इवन के लिए परफेक्ट स्क्वायर होगा। जब डिटर्मिनेंट पढ़ रहे थे तो यहाँ पे भी एक चीज, ये पॉइंट ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात कि दो मैट्रिक्स अगर ऐसी हैं, दो डिटर्मिनेंट सॉरी अगर ऐसे हैं जिनके दो रोज या फिर दो कॉलम सेम हो, तो उन्हीं डिटर्मिनेंट को हम जोड़ सकते हैं। किन डिटर्मिनेंट्स को हम ऐड कर सकते हैं? केवल और केवल उन डिटर्मिनेंट्स को जिनकी दो रो या दो कॉलम सेम हो। जैसे इनकी दो रोज और दो कॉलम, दो दो रोज सेम है तो हमने ऊपर वाले एलिमेंट्स को ऐड कर दिया। अगर ऐसा लिखा है तो आप ऐसा लिख सकते हैं, ऐसा लिखा हुआ है तो आप ऐसा लिख सकते हैं। दोनों तरफ से आपको टू वे अप्रोच आपका क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे द वैल्यू, सिंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है बच्चों? सिंगुलर मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट के हिसाब से जानी जाती है, यानी जिसका डिटर्मिनेंट जीरो हो, इसी को बोलते हैं नॉन इनवर्टिबल।
जिसका उल्टा निकालना संभव ना हो, जिसका डिटर्मिनेंट जीरो होता है उसका इनवर्स डज नॉट एग्जिस्ट होता है, उस मैट्रिक्स का हम इनवर्स निकाल नहीं सकते। और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होती है जिसका डिटर्मिनेंट जीरो ना हो, इसका एक और नाम होता है जिसको हम बोलते हैं इनवर्टिबल मैट्रिक्स, यानी ऐसी मैट्रिक्स जिसको पलटा जा सकता है या उल्टा किया जा सकता है। अभी अभी देखा कि डिटर्मिनेंट ऑफ आइडेंटिटी मैट्रिक्स तो वन होती ही है, ठीक है। अच्छा, डिटर्मिनेंट हम ट्वेल्थ में कैसे पढ़ते थे? एलिमेंट्री ऑपरेशन अप्लाई करके भी R one change by R one plus R two plus R three करके डिटर्मिनेंट निकालते थे, तो वैसे भी आप डिटर्मिनेंट निकालना आराम से जानते हैं। डायगोनल मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनेंट होता है वो प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल होता है। एग्जाम्पल देखो, जैसे लिखा हुआ है two zero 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 three zero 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 four, तो इसका जो डिटर्मिनेंट आएगा, इसका जो ये डायगोनल मैट्रिक्स है कि नहीं, क्योंकि केवल डायगोनल में लिखा है, तो इसका जो डिटर्मिनेंट आएगा वो two into three into four होगा। बात खत्म, ठीक है। डायगोनल मैट्रिक्स में केवल और केवल डायगोनल को मल्टीप्लाई कर दो। ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, दो तरह की ट्रायंगुलर मैट्रिक्स होती है, एक अपर और एक लोअर। मान लेते हैं अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हमें दी हुई है वन सिक्स नाइन ऐसा करके दिया हुआ है, तो आप एक बात समझो कि इसका भी जो आपका डिटर्मिनेंट आएगा वो टू थ्री फोर ही आएगा, चाहे अपर ट्रायंगुलर हो चाहे लोअर ट्रायंगुलर हो, प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स ही ट्रायंगुलर मैट्रिक्स का रिजल्ट आता है। ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स अभी अभी हमने बात की थी कि उसका डिटर्मिनेंट प्लस माइनस वन ही होगा, ठीक है। स्पेशल डिटर्मिनेंट कुछ है, इनको याद रखिए कुछ डेटा कि अगर आपको कभी भी ऐसा डिटर्मिनेंट मिलता है तो इसका रिजल्ट जीरो नहीं होता। कभी कभी कंफ्यूज करने के लिए देता है कि एक डिटर्मिनेंट है जिसका रिजल्ट जीरो होगा, कभी नहीं, जीरो नहीं होगा। इसका रिजल्ट क्या होता है, X minus Y, Y minus Z, Z minus X का प्रोडक्ट क्या है, one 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 X Y Z और इनका स्क्वायर। यहाँ क्या है, one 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 X Y Z, लेकिन इनका क्यूब है। अगर क्यूब है तो पूरा वाला रिजल्ट जो ऊपर लिखा था वो तो यहाँ है ही है, साथ ही साथ इसमें मल्टीप्लाई हो गया X plus Y plus Z. एक बार आपको इनको ध्यान से सारी चीजों को देखना जरूर से पड़ेगा। नेक्स्ट देखते हैं इंपॉर्टेंट रिजल्ट कि अगर आपको दिया है A B C, B C A, C A B, है ना, तो इसका रिजल्ट आता है minus A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. जैसे एक बार एनडीए ने दिया था यही मैट्रिक्स और इसके बाद पूछा था इसका डिटर्मिनेंट कैसा है, तो इसका डिटर्मिनेंट हमेशा नेगेटिव आएगा, नॉट पॉजिटिव। ये रिजल्ट जिसको पता होगा वो आराम से कर लेगा, कई बार इस पे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो पॉइंट ये है कि इस डिटर्मिनेंट को याद रखो, इसका डिटर्मिनेंट नेगेटिव आता है, साथ ही साथ इसकी वैल्यू क्या आती है ये बात आपको पता होनी चाहिए। यहाँ क्या दिया है, एक्स वाई जेड इनका स्क्वायर, और एक्स है तो वाई जेड का प्रोडक्ट, वाई है तो एक्स जेड का प्रोडक्ट, जेड है तो एक्स वाई का प्रोडक्ट। तो इसका रिजल्ट होता है X minus Y, Y minus Z, Z minus X, और यहाँ पे आएगा X Y plus Y Z plus Z X. बात खत्म। इससे पहले वाले में क्या था कि यहाँ पे ये मैट्रिक्स थी तो X Y plus X minus Y, Y minus Z, Z minus X, X plus Y plus Z था, लेकिन यहाँ पे क्या है, X Y plus Y Z plus Z X.
ओके, प्रॉपर्टीज ऑफ एडजॉइंट क्या है बच्चों? Very very important properties of adjoint. A into adjoint of A करो या adjoint of A into A करो, वो कितना आएगा? Determinant of A into identity matrix. तभी हम ये जानते हैं कि A into adjoint of A अगर हमारा, अ, determinant of A into identity matrix है तो इसको हम लिख सकते हैं A into adjoint of A upon determinant of A is equals to identity matrix. और ए में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करते हैं कि आइडेंटिटी आ जाएगी, यानी इसी को क्या बनना पड़ता है हमारा इनवर्स बनना पड़ता है। यानी ए इनवर्स का फॉर्मूला जो होता है वो adjoint of A upon determinant of A होता है। Adjoint of A upon determinant of A. Adjoint of A भी जैसे ट्रांसपोज उल्टा खुलता है वैसे एडजॉइंट भी उल्टा खुलता है। Adjoint of B into adjoint of A होगा। के अब जैसे ट्रांसपोज में के ऐसे ही बाहर ले लेते थे, यहाँ नहीं, यहाँ जब के बाहर निकलेगा तो के की पावर एन माइनस वन होगा। प्रॉपर्टीज पे क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, very very important property. Constant जब भी, भी बाहर निकलेगा एडजॉइंट से तो उसकी पावर एन माइनस वन होगा। Adjoint of adjoint of A कितना होता है भाई? डिटर्मिनेंट ऑफ ए, ए का डिटर्मिनेंट निकालने के बाद उसकी पावर एन माइनस टू कर दो इंटू ए। इसको निकालने में बहुत समय लगेगा, लेकिन अगर आपको ये फॉर्मूला याद है तो आप तुरंत आंसर बताओगे। ए मैट्रिक्स तो पता ही होगी, उसमें केवल और केवल मल्टीप्लाई करना रहेगा। डिटर्मिनेंट ऑफ ए की power N minus two. Determinant of adjoint A कितना होता है? डिटर्मिनेंट ऑफ ए की power N minus one. Determinant of adjoint of adjoint of A कितना होता है? डिटर्मिनेंट ऑफ ए यहाँ एन माइनस वन था क्योंकि एक और एडजॉइंट लगा है तो यहाँ आ जाएगा एन माइनस वन का होल स्क्वायर, एक और होता तो एन माइनस वन का whole cube. Adjoint of A inverse करो या एडजॉइंट निकालने के बाद उसका इनवर्स करो, बात एकदम सही है। रिजल्ट कितना आएगा? A upon determinant of A, A upon determinant of A. तो किसी मैट्रिक्स का इनवर्स निकाल के उसका एडजॉइंट निकालो या एडजॉइंट निकालने के बाद इनवर्स करो, उससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं। अगर ए एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो एडजॉइंट ए भी सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगा। अगर ए सिमेट्रिक मैट्रिक्स यानी वो मैट्रिक्स जो अपने ट्रांसपोज के बराबर है तो उसका जो एडजॉइंट होगा वो भी सिमेट्रिक होगा। अगर ए सिंगुलर है यानी उसका डिटर्मिनेंट कितना है, जीरो, सिंगुलर मैट्रिक्स अभी बताया, तो एडजॉइंट ऑफ ए भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। एडजॉइंट किसी का ट्रांसपोज करने के बाद एडजॉइंट निकालो या एडजॉइंट निकाल के ट्रांसपोज करो, बात बराबर है। जैसे इनवर्स के साथ है वैसे ही क्या है, एडजॉइंट के साथ भी है। लास्ट पॉइंट पे चलते हैं जहां पे हमें इनवर्स के प्रॉपर्टीज जाननी है। किसी की पावर करके इनवर्स करो या इनवर्स करके पावर करो, बात बराबर है। ट्रांसपोज करके इनवर्स करो या इनवर्स करके ट्रांसपोज करो, वो भी बात बराबर है। इनवर्स का इनवर्स निकालोगे तो ए आ जाएगा, A into A inverse identity होता है।
इनवर्स का डिटर्मिनेंट निकालना one upon determinant of A होता है। जिसको ये बात पता है कि देखो कितना आसानी से आएगा, वो जो मैट्रिक्स दी रहेगी उसी का डिटर्मिनेंट निकाल के वन अपॉन में लिख देगा। जिसको ये बात नहीं पता होगी वो पहले नालायक ए इनवर्स निकालेगा और ए इनवर्स निकालने के बाद डिटर्मिनेंट निकालेगा, तो उसका टाइम ज्यादा लग जाएगा। ए बी का इनवर्स, इनवर्स भी उल्टा ही खुलता है, जैसे ट्रांसपोज एडजॉइंट उल्टा खुलता है वैसे इनवर्स भी उल्टा खुलता है, ये B inverse into A inverse हो जाएगा। के ए कांस्टेंट, जैसे ट्रांसपोज में क्या हुआ था कि कांस्टेंट डायरेक्ट बाहर निकल जाता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ ऐसा नहीं होगा, यहाँ जब कांस्टेंट बाहर निकलेगा तो वन अपॉन के होगा। एडजॉइंट में क्या था, जब कांस्टेंट बाहर निकल रहा था तो कांस्टेंट की पावर एन माइनस वन हो जाती है। तो आई होप आपको ये सारी चीजें, डिटर्मिनेंट के सारे फॉर्मूले, मैट्रिक्स के सारे फॉर्मूले दिमाग में बैठे होंगे। क्विक रिवीजन, इस वीडियो को जितनी बार देख सको उतनी बार देखो, क्योंकि मुझे लगता है ये सारे पॉइंट्स आपके दिमाग में होने चाहिए बिफोर एनडीए एग्जाम्स। मुझे बताइए नेक्स्ट कौन सा टॉपिक लें जिसके आपको फॉर्मूले रिवाइज करने हैं, हम वही वीडियो आपके सामने लेकर के आएंगे। टिल देन, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।